श्री शिवाय नमस्तभ्यम दोस्तों, भगवान शिव जी आपकी हर मनोकामना पूरी करे, इसी कामना के साथ आज का वीडियो हम शुरू करेंगे। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को बतला दूं कि साल 2024 में दीपावली का महापर्व, महात्योहार 31 अक्टूबर दिन गुरुवार को पूरे धूमधाम से मनाया जाएगा। सबसे पहले तो मेरे सभी प्यारे दोस्तों को आने वाली दीपावली की ढेर सारी शुभकामनाएं। माता लक्ष्मी हम सब की मनोकामनाएं पूरी करे, हमें धन धान्य से परिपूर्ण करे और हमारे घर में हमेशा सुख समृद्धि बनाए रखे। दोस्तों, हम माताएं बहनें हर तीज त्यौहार का बहुत ही बेसब्री से इंतज़ार करती हैं। खास तौर से जो साल भर के बड़े-बड़े त्यौहार होते हैं उनका बहुत ही बेसब्री से इंतज़ार करती हैं, पूरी विधिवत तैयारी करती हैं। लेकिन हम महिलाओं के साथ एक दिक्कत हमेशा बनी रहती है, वो दिक्कत तो नहीं कहेंगे, लेकिन हाँ, अगर हम इस समय पूजा पाठ नहीं कर पाते हैं तो हमारे मन में थोड़ी सी खटक आ जाती है कि हमने इस व्रत का या इस पूजा का इतना तैयारी कर रखी थी, पर हम इस पूजा को विधिवत तरीके से नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि हम महिलाओं को हर महीने मासिक धर्म यानी पीरियड से गुजरना पड़ता है। कुछ माताओं बहनों का पीरियड जो होगा वो दीपावली के आसपास होगा या फिर उनकी डेट दीपावली वाले दिन ही होगी, वो मासिक धर्म जो है उनका दीपावली वाले दिन ही आ जाएगा। तो मासिक धर्म में यानी पीरियड में वो किस तरह से दीपावली लक्ष्मी पूजन करेंगी, वो दिया जला सकती हैं या नहीं जला सकती हैं, इसकी संपूर्ण विस्तार से आपको जानकारी देने वाली हूँ। तो देखिए दोस्तों, जब स्त्री राजस्वला अवस्था में रहती है तो वो पूजा पाठ से जुड़े हुए कोई भी कार्य नहीं करती है। तीन दिन का बहुत ही ज़्यादा महत्व बतलाया गया है मासिक धर्म में, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि तीन दिन के बाद मासिक धर्म हर महिला का समाप्त हो जाता है। महिला जब तक पूरी तरह से शुद्ध नहीं हो जाती है, उसका मासिक धर्म जब तक पूरी तरह से समाप्त नहीं होता है, चला नहीं जाता है, जब तक उसको इस बात की पुष्टि नहीं हो जाती है कि उसका मासिक धर्म चला गया है, समाप्त हो गया है, तब तक वह पूजा पाठ व पूजा पाठ से जुड़े हुए कोई भी कार्य नहीं कर सकती है। अगर आपका मासिक धर्म दीपावली के आसपास आ गया है, आपका दूसरा, तीसरा, चौथा या पांचवा दिन है, तब भी आपको लक्ष्मी पूजन नहीं करना है। अगर आपका छठवां दिन है और आपको पूरी तरह से अनुभव हो गया है कि आप पूरी तरह से शुद्ध हो गए हैं, साफ हो गए हैं, आपका मासिक धर्म पूरी तरह से समाप्त हो गया, चला गया है, तब आप छठवें दिन अच्छी तरह से स्नान आदि करके अच्छी तरह से शुद्ध होकर ही पूजा करें सातवें दिन। यहाँ पर एक बात और स्पष्ट करना चाहूँगी कि कुछ कुछ महिलाएं जो होती हैं वो उत्सुकता के कारण होती हैं और वे पूजा पाठ में सम्मिलित हो जाती हैं, तो कृपया करके हाथ जोड़ के विनती है माताएं बहनें ऐसी गलती ना करें। पूजा पाठ करना मासिक धर्म में हिंदू शास्त्र के अनुसार पूरी तरह से वर्जित माना गया है। अगर आपका छठवां दिन है, छठवें दिन तक अगर आपने दो से तीन बार अपने बालों को अच्छी तरह से धुल लिया है, शैम्पू वगैरह कर लिया है, आप अच्छी तरह से शुद्ध साफ हो गई हैं छठवें दिन, तो आप सातवें दिन पूरे विश्वास के साथ जो है वो दीपावली की पूजा यानी लक्ष्मी पूजा कर सकते हैं। अन्यथा अगर आपका पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा या पांचवा दिन है तो पूजा करने का यहाँ पर कोई भी सवाल नहीं उठता है। व्यक्तिगत तरीके से अगर मैं बात करूं तो हमारे यहाँ पर सात दिन तक पूजा पाठ नहीं किया जाता है। मासिक धर्म की अवस्था में सातवें दिन तक हम जो है वो पूजा नहीं करते हैं। हम पूरे सात दिन तक जो है वो इस नियम का पालन करते हैं। सातवें दिन तक हम दो से तीन बार अच्छी तरह से बाल धुलते हैं, शैम्पू वगैरह करते हैं। सातवें दिन भी हम अच्छी तरह से शुद्ध होते हैं और आठवें दिन से पूजा पाठ का कार्य शुरू करते हैं। तो यहाँ आपको मैंने बतला दिया है कि अगर आप मासिक धर्म से गुजर रहे हैं तो आप लक्ष्मी पूजा बिल्कुल भी ना करें, चाहे वो आपकी पहली दिवाली क्यों ना हो। बहुत सारी बहनों का प्रश्न आता है, जैसे कि करवा चौथ में भी मुझे प्रश्न आ रहे थे बहुत कि हम तीसरे दिन शुद्ध हो जाते हैं, चौथे दिन शुद्ध हो जाते हैं, तो क्या हम पांचवें दिन पूजा कर सकते हैं? बिल्कुल नहीं कर सकते हैं। पांचवें दिन तो नहीं कर सकते हैं, लेकिन कई लोग जो है वो भाई बात नहीं मानते हैं तो वो अपने रिस्क में जो है वो कार्य करें। पांचवें दिन तो क्या, छठवें दिन भी हमारे यहाँ पूजा पाठ नहीं होती है। दूसरे, तीसरे, पहले और पांचवें दिन की तो बात ही नहीं है। तो आप जब तक पूरी तरह से साफ सुथरे स्वच्छ नहीं हो जाते हैं, दो से तीन बार बाल अगर नहीं धुले हैं तो बिल्कुल भी आप लक्ष्मी पूजन ना करें। अब बात कर लेते हैं कि क्या हम दीप वगैरह प्रज्वलित कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। देखिए, पूजा पाठ से जुड़े हुए कार्य में ही आता है दीप प्रज्वलित करना, अपने हर एक घर के कोने को दीप से सजाना। सबसे पहले तो पूजा के स्थान पर जहां हम चौकी लगाते हैं वहां हम दीप प्रज्वलित करते हैं, फिर हम अपने घर के हर एक कोने में दीप प्रज्वलित करते हैं, फिर हम अपने घर के आंगन में दीप प्रज्वलित करते हैं, हम छत में दीप प्रज्वलित करते हैं। तो ये पूजा पाठ से जुड़े हुए कार्य ही हैं जो आपको मासिक धर्म की अवस्था में नहीं करना है।
ठीक है दोस्तों, अगर आपको थोड़ा सा ऐसा लग ही रहा है कि मतलब मान लीजिए किसी किसी की जो है वो पहली दिवाली होगी शादी के बाद, तो उनको लग रहा होगा मेरी पहली दिवाली है, मेरी ये अवस्था है, मैं पूजा पाठ नहीं कर सकती हैं और दीप प्रज्वलित भी नहीं कर सकते हैं, तो आप मानसिक पूजा कर लीजिए और उनसे अपनी जो व्यथा है वो बोलिए कि मैं इस अवस्था में हूँ, अगले साल मैं आपकी विधिवत तरीके से पूजा करूंगी। हे माता लक्ष्मी, मेरी मानसिक पूजा स्वीकार करें और मुझे और मेरे पूरे परिवार को ढेर सारा आशीर्वाद करें और मेरे घर में हमेशा सुख समृद्धि धन संपदा बनी रहे। इस तरह से आप मानस पूजा कर सकती हैं। अगर आपको थोड़ा सा ये भी फील हो रहा हो कि मैं एक दिया तक नहीं जला सकती हूँ, तो आजकल मार्केट में बहुत सुंदर सुंदर जो है वो मोमबत्ती यानी कैंडल आती है। वैसे तो हमारे हिंदू धर्म में, हिंदू शास्त्र में कैंडल या मोमबत्ती जलाना जो है वो आ, नहीं माना जाता है, ठीक, लेकिन आपको फिर भी अगर ऐसा लग रहा है कि मैंने आज एक दिया तक नहीं जलाया है, मेरी पहली दिवाली है, मैं इस अवस्था में हूँ, तो आप कैंडल वगैरह जलाकर जो है वो अपने मन को मना सकती हैं। आजकल तरह तरह की बहुत सुंदर सुंदर कैंडल आ रही हैं, जेल कैंडल आ रही हैं। तो अगर आपको शौक ही लग रहा है, अगर आपको लग रहा है कि पहली दिवाली है और मैं दिए वगैरह नहीं जला रही हूँ, तो आप वो एक दो सौ वाली जो कैंडल आती हैं वो जला सकती हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मासिक धर्म की पूरी जानकारी मैंने आपको दे दी हूँ। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को छोटा सा एक लाइक कर दीजिएगा और अपने ही चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा। लाइक ज़रूर कर दीजिएगा दोस्तों, क्योंकि आपका एक छोटा सा लाइक हमें प्रेरित करता है और भी अच्छे अच्छे नए नए वीडियो बनाने के लिए। तो बहुत जल्द मिलते हैं दोस्तों एक नई वीडियो के साथ, एक नई जानकारी के साथ। तब तक ऋषि शिवाय नमस्तभ्यम। धन्यवाद दोस्तों।